POCO F1 के लिए MIROOM का अनदर पोर्ट रोम आ चुका है जो कि 20.5.21 है और यह एक HN पोर्ट है जहां पर आपको काफे इंट्रेस्टिंग निव फीचर्स देहने को मिल जाता है तो इस वीडियो के अंदर में आपको कुछ नया देहनी को मिलता है किया है चेंज लोग और कैसा है इस रोम का परफॉर्मेंस हेलो एडियो में हम इमाई रूम के लेटेस्ट अपडेट जो कि 20.5.21 है एचिंट पोर्ट के बारे में बात करने वाले हैं जहां पर आपको देहनी को मिलता है वन मन्ट ओल्ड सिक्यूर्टी पैज जो कि 2024 1 का है मुए पर यहाँ पर आपको यूज किया गए पर माइनस का करनेल में 6 जी लाए यहाँ फिलाल वर्जन यूज कर रहा हूँ जो कि इन रॉयट टेन को उपर सपोर्ट आता है और इसमें सीम चेंट लोग आपको देहनी को मिलता है जो कि ओफरिशली है जो हमें इमाई रूम क यहाँ पर यहाँ पर इसमें से बसक्तल मिलता है तो यहाँ पर आपको बने चेंट को है जो कि ओफरिजन का इसमी को आता है किसी दो करना है यहाँ पर आपको तो Gcam का भी support मिल जाता है तब Gcam वगर भी यूज कर सकते हो इसके by default camera को यूज करते हुए भी तो इसमें भी आपको कोई issues नहीं आता है तो यहाँ पर आपको काफी अच्छा score मिलता है जो के अमेजन प्राइम और नेट्फिक यूज करते है तो यहाँ पर आपको HN port के तरफ से L1 का support मिल जाता है जबकि official बहुत सारे devices को MI room की ओर से L1 का support नहीं मिलता है तो यह एक सबसे बड़ा plus point हो जाता है वहें पर जो हमारा camera है बिल्कुल यह latest new UI के साथ आपको देहने को मिलता है जहाँ पर सारे latest features मिल जाते हैं और अगर आप यहाँ पर्टेट पर आते हो तो एक नया option दिखाई देता है जो कि हमारा movie frame है जहाँ पर कुछ इस तरह के आपको frame देहने को मिलेगा और यह perfectly काम करता है तो आप इसमें कोई भी option को चाओ यूज करना तो यूज कर सकते हो तो यह मुझे perfect तरह के सब working देहने को मिला है और बिल्कुल लेटिस्ट वाले features के साथ है आपको जो आता है देहने को मिल जाता है तो यह भी मुझे सबसे बड़ा plus point लगा है क्योंकि वह तक तो official आया नहीं है और पता नहीं कब जाके हमें मिलेगा नाम तो सामिल हो गया है पोको एवण का official list के अंदर बट अपडेट काफी लंबे टाइम के बाद मिलेगा लेकिन यह एचन के रोम हमें सारे features प्रवाइड करते हैं और dual status bar भी आपको यहां पर देखने को मिल जाता है जहां पर आप देख से तो dual जीओ का सिम्यूज कर रहा हूं speed meter दिखाई दे रहा है और timing के साथ आपको notification भी नजर आ रहा है तो बहुत सारे users है जो किसी भी customer को इसलिए ignore कर देते हैं कि भाई dual status bar का features नहीं है notification वगेर में problem आएगा बट इस room के अंदर आपको यह सारे features मिल जाते हैं जिसके वज़से आपको कोई problem face नहीं होगा notification से regarding वह बाइटिफुल जो camera है आपको Harvard के तरह calendar चाइना region में देखनी को मिलता है तो यहाँ पर अब भी text size के कुछ limitation है तो आप unlimited test यहाँ पर type नहीं कर सकते है जबकि EU का जो same update है उसमें आपको unlimited देखनी को मिलता है जबकि MI room वालों ने अभी तक हमें provide नहीं किया है तो कुछी words तक आप यहाँ पर जो limit की रूप में set कर सकते हो वह को new charging का animation देखने को मिल जाता है तक आप इसे put कर रो आपको आपको डिकायें देते हैं भी तो हुपर यहाँ पर जाते है कंट्रोल सेंटर के ओपर था आपको dual district stiffwar नाग जबलता है और यहाँ पर colors site are or internet का double option मेन देखनी को मिल जाता है स्वाइब जेस्टर्स वगरा देखने को मिलते हैं यहां पर बैटरी पर्सेंटेज वगरा दिखाई देता है और अल्ड बैटरी आइकन अलारम हाइड और ब्लूद आइकन हाइड यह तो ओल्ड फीचर है जो हो चुका है तिये भी आपको पर्फेक्ट वर्किंग मिलता है होम स्किन के अंदर वही सेम कॉमन फीचर्स देखनी को मिलता है जो की नो चेंज है यहां पर आपका फेस अनलोग फिंगर्प्रिंट पकर है जो पर्फेक्ट वर्किंग है तक आप फेस अनलोग यूज करते हो ति यह भी आप यूज कर पाऊ कि कोई भी इसूज नहीं आए और आप उसे जो वाच करके बेनिफिट ले पाऊ है अदेशनल के अंदर आपको नया ओप्सन देखने को मिलता है जो कि क्लियर स्पीकर का है तो यह फीचर से इंट्रद्यूस किया गया है तो यह फीचर से इंट्रद्यूस के साथ में भी ठीक से आद नहीं है या फिर मुझे लगा है जो दिया गया है बट क्या लगता है यह रियली में हेलफुल है डश्ट को क्लियन करने में मुझे तू फ़र डाउट लगता है इसके उपर आप कमिन करके जरूरू बताना ओके यहां पर आप टेलोग पर का उप्सन इनेवल करते हो तो इमाई रूम में हर अपको ने पर आप ने उपसंन देखने को मिल आते है जैसे के बार में वेन को इनेवल करने का उपसन सीट का और यहां पर यहां पर जो वार्निंग का और स्मार्ट नाटवर का ते सेम ओप्सट आप दिखाई देता है जो कि छोटी सी कमी की बात करते हुए गिल्च यहां आप देख सकते हो मैंने सर्च बार इनेवल किया है और Android 10 का जो यहां पर बार है ना यह सर्च बार को पर ओबरलाइब हो रहा है और सर्च बार बिल्कुल है जो स्क्रीन के हलका सा नीचे की और डाउन जाड़ा है जो कि जो गिल्च है ना यह मैं रूम के ओर से आया है यानि म यहां पर आपको YouTube का भी सपोर्ट मिल जाता है इसके डिफॉल्ट मूजिक प्लेयर में तो आप कोई भी वीडियोज बगरा है जो बैग्राउंड में रन कर सकते हो मुए पर आएक के राते तो आपको से में स्कीर ओन टामिंग बगरा देखने को मिल जाता है जिनके अंदर आपको कोई भी चेंजमेंट दिखाई नहीं देता है तो यह जितने फीचर से मुझे प्रोपर वर्किंग मिले है अब अक्सलों का सेम कमेंड आता है क्या यह रोम हीट करता है तो भाई गर्मी का मौसम है आपको इसा भी रोम क्यों ना डाल लो आपका फोन हीट होगा ही हो तो हीट नहीं होता है कि आपको जो प्रोलम फेच हो लेकिन ुसा भी डिवाईस क्योंना हो इसे डिलियाफ में यूज कर पाओगे और चाडिन आपको आपको ईहां पिछ सर्चु पीचरिय लिए चालर के चाका सल लंकी लिए यहां पे तो आपको यहां पर देखने ल वो सारे option आपको यहाँ पर देहनी को मिल लाता है तो इस video में मैंने आपको दे दिया complete detail इस M.I. Rome के बारे में तो आप मुझे बताना कि यह video आपको कैसा लगा गर पसंद आया तो एक thumbs up जरूर दें और first time visit करने तो चानल को subscribe करना बिल्कुर ही न भूले ताकि इसी तरह के interesting video आपको मिल सके और आप हमेशा जो रोम के साथ up to date रह सको रही वाज की flash कैसे करना है तो dedicated video मैंने दे रखा इसके उपर आप उसे watch करके follow up है जो कर सकते हो तो आज क्लिक नहीं मेलते हैं निक्स वीडियो में बाबाद